ये खड़ी है बाइक और यह किसानों की पलेज। और भाई ये किसान क्या कर रहा है, देखते हैं पास जाके। भाई ये क्या कर रहे हो तुम? अबे मत, ये क्या है, ये क्या है, ये ये मतलब सब्जी में इंजैक्सन है?
हमारा खेत हम इंजैक्सन। हमारा खेत हमारे मतलब कुछ भी करे, तुम कौन होते हो पूछने वाले?
और मतलब यार फिर भी ये देखो तो सही, अगर इस तरह से तुम करोगे तो किसी को भी मतलब स्वास्थ्य की दिक्कत हो सकती है यार।
मरा जो मरन तो हमें अपनी फसल से मतलब है, पैसे से बस।
अरे नहीं यार, ऐसा मतलब ऐसा नहीं होता कि तुम्हें अपनी फसल से मतलब है।
नहीं निकलो, तुम हो कौन भैया यहाँ खेत में क्या कर रहे हो तुम?
अरे फिर भी यार ऐसा नहीं होना चाहिए ना, कोई किसी का दिक्कत हो सकती है, हेल्थ की दिक्कत हो सकती है।
होने दो
अरे फिर भी गलत है ना।
भैया। हो कौन, कहाँ से आए हो तुम, करने क्या आए हो हमारी फसल पे?
अरे हम तो घूमने आए थे, यहाँ गंगा है, गंगा की तो किसी ने बताया कि गंगा इधर पड़ती है, तो हम इधर आए घूमते हुए।
तो वहाँ इधर घूमो ना जाके, यहाँ क्या कर रहे हो?
अरे तो हम चले जाएंगे, ये रास्ता भी है, इधर को चला जाएगा, ये रास्ता इधर से चला जाता है गंगा की।
जाओ,
तो हम तो बताया था किसी ने इधर से निकल जाना, तो हम आए हैं इधर की तरफ से। तो, तो हमने देखा कि यार तुम यहाँ पे तुम्हारी फसल है, तो तुम्हारा ही खेत है, अपना ही खेत है ये।
अपना खेत है ये हमारा, हमारा खेत कुछ भी कर रहे हैं हम, तुम कौन होते हो पूछने वाले?
अरे फिर भी तुम्हारा तुम्हारा भी अपना खेत है, तो फिर भी ये गलत है ना, गलत तो गलत ही होता है।
गलत हो चाहे गलत हो, हमें कोई मतलब नहीं इससे, हमें बस फसल से मतलब है हमें,
तुम्हें मतलब अपनी फसल बढ़ाने से मतलब है। अच्छा, चाहे इसको हेल्थ की दिक्कत कितनी हो किसी को है,
चाहे कोई मरा मरन दो, हमें इसको फायदा नहीं, मतलब नहीं।
ऐसा इसे ये इंजैक्सन लगा रही है, कौन सा इंजैक्सन पता नहीं है, कौन सा है ये इंजैक्सन, क्या है ये?
ये घिया लंबा करने का।
घिया लंबा करने का मतलब घिया इससे बढ़ जाता है जल्दी।
हाँ क्या, हाँ क्या बढ़ जाता, फालतू हो जाता।
अरे घिया तो वैसे भी ये काफ़ी बढ़ जाता होगा।
हमें तो चाहिए ना, ज़्यादा चाहिए ना, और भी।
अच्छा, जल्द ज़्यादा चाहने के लिए, ज़्यादा के लिए कर रहे हो ये सब क्या?
हाँ जल्दी चाहिए ना। हाँ हाँ
अरे बेकार है यार, किसी का मतलब ये सारा माल कहाँ दे भेज रहे हो और तुम?
मंडी साहिबाबाद।
कौन सी मंडी? अच्छा, साहिबाबाद की ये दिल्ली में हैं वगैरह वगैरह काफ़ी सारे होते हैं, वहाँ भेजते हो ये माल है।
हाँ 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 हाँ
अच्छा, और ये वाला गोल घिया इधर,
हाँ ये भी खोल गया।
इसमें भी लगाते हो इंजैक्सन?
हाँ हाँ इसमें भी लगाते हैं। ये।
गलत है यार, किसी का हेल्थ की इशू हो सकते हैं, प्रॉब्लम हो सकती है किसी को भी।
ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसे काफ़ी दिन से चल रहा है, काफ़ी दिन से खा रहे हैं, लगा रहे हैं, हम खुद खाते हैं इसे।
अच्छा, तुम खुद भी इसको खाते हो, लेकिन दिक्कत नहीं होती है कोई, जैसे लूज मोशंस हो जाते हैं, पेट की दिक्कत होने लगती है, कोई नहीं होती है?
हाँ खुद नहीं नहीं कुछ नहीं, नहीं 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 कुछ नहीं ना, नहीं कुछ नहीं इससे।
कौन सा इंजैक्सन नहीं पता इसका?
ये भी होता नहीं पता इसका।
अच्छा, लोग लगाते हैं बस इसको, तो तुमने भी देखी देखा लगाने लगे हैं।
हाँ हाँ लगा। हाँ हाँ
अरे नहीं यार, सही नहीं होता है ये चीज़, बेकार है, मतलब इसको फेंको, अभी अभी फेंक दो इसे, वरना तुम्हारी जो वीडियो बना रहा हूँ ये दिखा दूंगा सबको, कहीं ना कहीं पे देख लेना, इंटरनेट पर डालूंगा, ठीक है?
इससे कोई नुकसान। ठीक है
तो इसको इंजैक्सन नहीं लगाना आज से, ठीक है?
ठीक है।
वरना तो देख लेना, क्लेम कर दिया जाएगा तुम्हारे ऊपर। ये गलत बात है, यहाँ से फेंको इसे, इंजैक्सन पड़ा है यहाँ पे भी।
तुम्हारी वीडियो को ऐसा डाला जाएगा नेट पर और फिर देखना क्या होगा तो तुम्हारे साथ में। तो चलो अब निकलो और ऐसा काम मत करना कभी भी, ठीक है? हाँ वरना ये नेट पर, इंटरनेट पर वीडियो डाल दी जाएगी तुम्हारे और तुम्हारी लंका लग जाएगी इससे।
हम्म।
हाय गाइस, इस वीडियो का कोई ऐसा पर्पज नहीं है, ये एक मतलब जागरूकता के लिए ये वीडियो बनाई है कि इंजैक्सन दे रहे थे और वो घिया के में, लेकिन ऐसा नहीं है। घिया में किसी भी इंजैक्सन देने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरह का इंजैक्सन अगर आप लगाते भी हैं घिया में इंजैक्सन तो वो इंजैक्सन मतलब चलता ही नहीं है। उसमें घिया की जो जो सिरिंज होती है, जो सुई होती है, उसमें घिया अंदर घुस जाता है, जिसकी वजह से वो नहीं चल पाती। आप देख सकते हो यहाँ पे ये है, आप इसको कितना ही प्रेस करोगे, कितना ही प्रेस करना, ये चल नहीं पाएगा, क्योंकि इसके इसमें सुई में वो घिया अंदर घुस जाता है, जो छेद होता है इसका, और नहीं चल पाता।
चल नहीं पाएगा ये।
क्योंकि ये जो इंजैक्सन होता है सिर्फ ह्यूमन बॉडी होती है या किसी जानवर की बॉडी होती है उसमें चल सकता है, लेकिन ये ऐसी सब्जियों में नहीं चल पाएगा। और आप देख सकते हो बिल्कुल नहीं चल रहा है ये। अगर आप इसमें लगाओगे तो ये चलता नहीं। सिर्फ एक जागरूकता के लिए ये वीडियो बनाई गई है, जिससे कि मैंने इंटरनेट पर देखा था कि लोग ऐसा दिखा रहे थे कि जिससे कि लोगों के मन में गलत भावना चली जाती है कि घिया में जो होता है इंजैक्सन दिया जाता है और घिया इतना बढ़ जाता है और इतनी जल्दी ग्रोथ हो जाती है। ऐसा कुछ नहीं है। घिया एक ऐसी खेती है जो नेचुरली इतनी तेज़ ग्रोथ करता है कि आज हम छोटा सा काट रहे हैं, जैसे यहाँ पे देखो ये आज छोड़ दिया तो ये परसों को इतना बड़ा हो जाएगा लगभग अपने आप ही। ये कुदरती इतना होता है इसमें, इसको किसी भी तरह का इंजैक्सन देने की ज़रूरत नहीं होती है। और ये इतनी सारी पलेजा लगी हुई हैं हज़ारों बीघे में यहाँ पे टोटल ये गंगा का एरिया है और यहाँ पे कहीं भी किसी भी चीज़ का इंजैक्सन देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और किसान अच्छे से करते हैं और नॉर्मली पानी और खाद देते हैं, जिसकी वजह से इतना ग्रोथ करती है आराम से। और घिया को मतलब घिया और तोरी एक ऐसी सब्जी है जो कितना भी आप खाओ गर्मी में और बहुत अच्छी रहती हैं और किसी भी तरह की जो और दूसरी सब्जियां इसको नहीं लग पाती है। गर्मी के मौसम के लिए सबसे बेस्ट सब्जी होती है घिया। और निश्चिंत होकर घिया खाइए, इसमें किसी भी तरह का कोई भी केमिकल या किसी भी तरह की कोई मेडिसिन, दवाई या इंजैक्सन की सुई नहीं लगाई जाती है। और सिर्फ ये वीडियो जागरूकता के लिए बनाई गई है, जिससे लोग इससे भ्रम में ना रहें और लोग कुछ लोग घिया खाना छोड़ देते हैं इसकी वजह से। इसलिए खूब घिया खाओ, कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है।